हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आपका स्वागत है एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो इस वीडियो में बात करूंगा मेरी की लर्निंग्स की। बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग डिस्कशन होने वाला है। बताऊंगा कि किस तरीके से क्या-क्या एग्जांपल्स के साथ किस तरीके से जो है मैंने क्या-क्या मिस्टेक्स करी, उन मिस्टेक से कैसे मैंने अपनी investing प्रोसेस को चेंज करा, क्या मिस्टेक से मैंने की लर्निंग्स ली और क्या जो है मेरे, मेरे साथ क्या सही हुआ और क्या जो है मैंने जो है क्या-क्या गलत डिसीजंस लिए, आ, उस बारे में बात करूँगा। तो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए शुरू करते हैं। तो आप काफ़ी लोगों की तरह जो कि इस एज के हैं, मेरा भी पहला जो है स्टॉक मार्केट क्रैश देखने को मुझे मिला और काफ़ी इंटरेस्टिंग था क्योंकि इतना ज़्यादा सिग्निफिकेंट क्रैश और उतनी ही तेज़ी से जो है स्टॉक वापस जो है रिबाउंड करना, हिस्ट्री हिस्टोरिकली अगर हम देखें तो हमने शायद ही कभी देखा हो। और इस प्रोसेस में जो है बहुत ही ज़्यादा लोगों को बहुत ही ज़्यादा पैसा भी बनाया और बहुत ज़्यादा लर्निंग्स भी मिली। अब बात करता हूँ मेरी की लर्निंग्स क्या थी। तो मेरी जो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट लर्निंग है वो है, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लर्निंग थी वो ये थी कि never try to time the market. अब ये एक बिहेवियरल एस्पेक्ट है जो कि आप थोड़ा एक्सपीरियंस के साथ और थोड़ा जब आप टाइम के में मार्केट में टाइम स्पेंड करते हैं तभी सीखते हैं। तो बेसिकली हुआ क्या, जब मार्केट जो है बारह हज़ार साढ़े बारह हज़ार से जो है एकदम से क्रैश करके सात साढ़े सात हज़ार के आसपास आ गया इन मार्च ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी, तो उस टाइम पे आ, इतना ज़्यादा सिग्निफिकेंट क्रैश था। तो मैंने भी काफ़ी लोगों की तरह जो है, क्योंकि पहले ऐसा क्रैश कभी ऑब्जर्व नहीं किया था, तो मैं भी उसे टाइम करने की कोशिश कर रहा था। आ, मुझे लगा था कि काफ़ी ज़्यादा टाइम मिलेगा ये देखने के लिए कि बॉटम बन गया है कि नहीं बन गया है। तो बेसिकली मैंने किया <laughs> क्या, मैंने स्क्रीनिंग करी और बहुत अच्छे अच्छे स्टॉक्स मुझे नज़र आए काफ़ी चीपली, बट मैं और ज़्यादा लालच में आ गया। मुझे लगा, मैंने लेवल्स बनाए निफ्टी के कि हाँ भाई निफ्टी नाइन थाउजेंड पे होगा तो इतना बाय करना है, एट थाउजेंड पे होगा तो इतना बाय करना है, और मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से जो है निफ्टी सिक्स थाउजेंड तक जा सकता था। आ, और सिक्स थाउजेंड पे जो है मैं फाइनली हंड्रेड परसेंट एलोकेशन करने वाला था, लेकिन वो कभी आया ही नहीं। और सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास जो है मैंने हार्डली जो है पच्चीस परसेंट ही एलोकेशन करा और बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट एलोकेशन जो है उसके नीचे वाले लेवल्स पे मैंने सोचा था कि मैं एलोकेट करूँगा, क्योंकि मैं टेक्निकल भी इतना ज़्यादा नहीं जानता था, तो आ, इतनी भी नहीं समझती कि भाई किस तरीके से जो है बॉटम बन रहा है कि नहीं बन रहा है। तो उसके लिए मैंने बहुत ज़्यादा पास्ट हिस्टोरिकल डेटा निकाल के, पिछले क्रैशेस का डेटा निकाल के उसके ऊपर माइनिंग वाइनिंग करके, आ, आपको दिख रहा होगा एक्सेल शीट में कि हाँ भाई कितना परसेंट क्रैश आया था पिछली बार, ये वो, मतलब उस तरीके का काफ़ी ज़्यादा मैंने कैलकुलेशन करने की कोशिश करी और मैं सोचा कि भाई मैं तो जो है बहुत अच्छे से अच्छे लेवल्स पे स्टॉक ख़रीदूँगा, अभी तो ये और क्रैश करेगा। और फिर धीरे धीरे हुआ क्या, वो सात हज़ार से जो है साढ़े सात हज़ार, आठ हज़ार, नौ हज़ार हो गया और नौ हज़ार से दस हज़ार हो गया। और उस टाइम पे जो है मुझे रियलाइज़ हुआ कि जो, और ये उस टाइम शायद जुलाई के आसपास की बात है, जुलाई 2020 के, तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि जो मैं कर रहा हूँ ये एक बिल्कुल ही फ्यूटाइल एक्सरसाइज है और मार्केट का बॉटम मुझे मतलब पर्सनली लगा कि बन चुका है और मैं, मेरे जो लेवल्स थे छः हज़ार और वो सब, वो आने वाले हैं नहीं। तो फिर जो है मैंने जुलाई के आसपास जो है मैंने अपना पैसा डिप्लॉय करना शुरू कर दिया और जुलाई से लेके सितंबर तक ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट जो है मैंने एलोकेशन कर दिया उसमें, विच वॉज़ अगर मैं हाइंडसाइट में देखूँ तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा मूव रहा। फिर भी मैं काफ़ी अच्छा जो है अपसाइड को कैप्चर कर पाया, अनलाइक काफ़ी लोग जो कि काफ़ी बाद तक भी वेट करते रहे। बट कुल मिला के इस पूरे जो है एक्सरसाइज से मुझे की लर्निंग यही मिली कि मार्केट टाइम नहीं की जा सकती है, सिर्फ आप रिस्क रिवॉर्ड देख सकते हैं और अगर रिस्क रिवॉर्ड आपके फेवर में है तो आप इन्वेस्ट कर लीजिए, आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। काफ़ी आज भी, आज के टाइम में भी काफ़ी सारी ऐसी कंपनीज नज़र आती हैं जिनमें रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल है। और अब मैं जो है बहुत ज़्यादा टेक्निकल, बहुत ज़्यादा वो नहीं देखता, बस एक ही लर्निंग ये थी कि हाँ भाई बॉटम तो नहीं पता लगा सकते, लेकिन ये कोशिश कर सकते हो कि जब जो एवरेज अप मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि मैं एवरेज अप करता हूँ, तो वो यहीं से मुझे लर्निंग मिली कि भाई जब मार्केट रिबाउंड कर रहा है तो आप धीरे धीरे अगर आपको लग रहा है कि ये ट्रेंड चेंज हो गया तो आप एवरेज अप करिए। एक और की लर्निंग मेरी ये थी कि पहले मैं, मेरा जो अप्रोच रहता था वो ये रहता था कि मैं बहुत ही ज़्यादा, इनफैक्ट जब आप मेरी पोर्टफोलियो एलोकेशन की वीडियो भी देखेंगे तो उसमें मैंने बताया कि मैं बहुत ही ज़्यादा पहले सीड स्टॉक में जाता हूँ, फिर मतलब उसे जो है थोड़े टाइम तक ऑब्जर्व करता हूँ, फिर मैं उसे बहुत धीरे धीरे एलोकेशन बढ़ाता हूँ। जैसे पहले कुछ हज़ार का किया, फिर थोड़ा बढ़ाया, फिर थोड़ा बढ़ाया, और ओवर टाइम जैसे जैसे वो कंपनी परफॉर्म करती है मैं उसका एलोकेशन बढ़ाता हूँ। लेकिन अब इसमें हो क्या रहा था कि काफ़ी बार ये हो रहा था कि उस टाइम अगर आपको याद होगा कि मार्केट किस तरीके से कितनी तेज़ी से सर्किट्स पे जा रही थी, राइट। ज़्यादातर कंपनीज जो है हर रोज़ दस दस बीस बीस परसेंट के सर्किट में लगा रही थी और आ, अगर आप जो है उसमें ऐसे स्लोली स्लोली एलोकेट कर रहे हैं, ऐसे point one percent, point two percent, थोड़ा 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 करके एलोकेट कर रहे हैं, तो आ, आप वो जो पूरे के पूरे गेन्स हैं उन्हें मिस कर जाएंगे। इनफैक्ट काफ़ी ज़्यादा ऐसी स्टडीज़ भी हैं कि आ, पूरे के पूरे एक साल में हार्डली कुछ ही दिन होते हैं जो जिनमें जो है पूरा मार्केट का मूव कैप्चर हो जाता है। अगर आप उन दिन को मिस मिस कर जाएं I think तो जो है I think जो डेटा था वो ये था कि one percent of the days ऐसे हैं, अगर आप उन टॉप वन परसेंट डेज़ को मिस कर गए तो आपका जो रिटर्न है वो पूरे साल का बाकी यानी कि ninety nine percent of the days का जो एवरेज है वो ज़ीरो है। तो एसेंशियली मार्केट बहुत ज़्यादा तेज़ी से मूव करती है और तो इससे मेरी की लर्निंग ये थी कि आ, मैंने जो है अब क्या किया है, अपनी पोर्टफोलियो एलोकेशन स्ट्रैटेजी में थोड़ा चेंज किया कि मैं बजाय बहुत ही ज़्यादा छोटे एलोकेशन से शुरू करने के, क्योंकि वो allocation is the key, right. अगर आप आपने बीस पच्चीस परसेंट का मूव कैप्चर कर लिया लेकिन आपका एलोकेशन कुछ भी नहीं था, तो आपके लिए तो वो यूज़लेस ही हुआ ना। तो अभी मैं क्या करता हूँ, मैं उसे लेवल्स, मैंने मैंने ये माना है कि मैं कभी भी कोई कंपनी खरीदूंगा तो मैं सिर्फ, मुझे पाँच चांसेस मिलेंगे वो कंपनी खरीदने के, आ, उससे ज़्यादा बार मैं नहीं खरीद सकता। तो मैं at a particular point of time minimum दो परसेंट एलोकेशन करता हूँ, फिर दो से चार, चार से छः, छः से आठ, आठ से दस, और दस परसेंट से ज़्यादा जो है मैं अपनी पर्सनल मनी का एलोकेशन नहीं करता। तो आ, ये मेरी की लर्निंग थी। आ, अब ये मुझे लगता है अभी अगर मैं बात करूँ तो पिछले काफ़ी दिनों से मैं यही स्ट्रैटेजी फॉलो कर रहा हूँ और काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट है as compare to the previous strategy. Next third और मोस्ट इंपॉर्टेंट लर्निंग वो है कि मार्केट में ना आपका जो जजमेंट है, यानी कि स्टॉक एनालाइज तो बहुत लोग करते हैं, स्टॉक के बारे में पढ़ भी लेते हैं, आपने पूरी स्टोरी को समझ भी लिया, आपको समझ भी आ गया कि कंपनी कैसी है, लेकिन एक मार्केट की जजमेंट होती है जो कि आप सेम स्टोरी सुनने के बाद, सेम उसका जो है एनालिसिस करने के बाद आप या तो बाय का डिसीजन लेते हैं या नहीं लेते हैं। आ, मैं एग्जांपल लेता हूँ, जैसे मैंने एक वीडियो बनाई थी आई एक्स के बारे में, राइट। तो मैंने उस टाइम पे डिसाइड किया, उस टाइम शायद ढाई सौ या तीन सौ रुपये के आसपास शेयर था और वो बढ़ के शायद काफ़ी ज़्यादा हो गया था उसके बाद। आ, तो मैंने डिसाइड किया था, वीडियो में मैंने बोला था कि भाई मैं आई एक्स नहीं खरीदूंगा क्योंकि बहुत ज़्यादा रेगुलेशंस हैं और इस तरीके के कुछ कुछ, हालांकि बहुत ज़्यादा मुझे टेलविंड्स नज़र आ रही थी, सब कुछ नज़र आ रहा था। काफ़ी लोगों ने उसी वीडियो को देख के मेरे से ऑपोजिट डिसीजन लिया और उस कंपनी में इन्वेस्ट किया, आ, लेकिन मैंने उस कंपनी में इन्वेस्ट नहीं किया। और यही जो है वो जजमेंट वाली चीज़ आ जाती है। सिमिलरली एक कंपनी और बताता हूँ, के पी I T, उसको भी मैंने बहुत एनालाइज करा, डिटेल में एनालाइज करा और हाइंडसाइट में बोलूँ तो मतलब बहुत ही ज़्यादा ख़राब डिसीजन रहा क्योंकि मैंने उसमें इन्वेस्ट नहीं किया, राइट। तो अब ये जो जजमेंट है वो ओवर टाइम इंप्रूव करता है। जब आप मार्केट में रहते हैं तो आपको समझ आता है कि क्या चीज़ वर्क करती है, क्या चीज़ नहीं वर्क करती है। इनफैक्ट इससे मेरी एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लर्निंग ये थी कि अगर आपको मैनेजमेंट की क्वालिटी, बिजनेस की क्वालिटी, यानी कि एक ऐसा बिजनेस जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी टेलविंड्स में है और बहुत ज़्यादा अच्छी ग्रोथ आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो आप वैल्यूएशन पे उतना ज़्यादा ध्यान अगर नहीं, मतलब ऑब्वियसली वैल्यूएशन पे ध्यान तो देंगे, लेकिन अगर आपको याद होगा या अभी भी आप देखते होंगे मेरी वीडियोस में, मैं बोलता हूँ भाई मैं पंद्रह परसेंट रिटर्न चाहता हूँ, राइट। तो पंद्रह परसेंट के हिसाब से मैं बनाता हूँ, लेवल्स बनाता हूँ। तो के पी I T में मुझे याद है कि हाँ वो बारह परसेंट के आसपास आ रहा था बेस्ड ऑन my calculation, क्योंकि मैं मान रहा था कि भाई एफ वाई ट्वेंटी सिक्स में वो जो भी पच्चीस तीस के पी ई पे ट्रेड करेगा। लेकिन अगर आज देखें तो K P I T already fifty sixty के पी ई पे ट्रेड कर रहा है, right. Similarly with I X. तो जो कोई भी एक कंपनी है तो उसका जो अपमूव है वो सिर्फ अर्निंग पोटेंशियल से नहीं, उसके पी री रेटिंग से भी जो है बहुत ज़्यादा मैटर करता है। और मैं जनरली जो है अपनी वैल्यूएशन में पीई को उतना ज़्यादा कंसिडरेशन नहीं देता हूँ, मैं पीई को कम रखने की कोशिश करता हूँ ताकि एक मार्जिन ऑफ सेफ्टी रहे।
तो मेरी की लर्निंग जो है इन एक्सपीरियंसेस से ये रही कि अगर आपको बहुत ही अच्छी कंपनी मिल रही है, यानी कि मैनेजमेंट अच्छा है, टेलविंड्स बहुत ही अच्छी हैं और एक एक तरीके से एक सनराइज सेक्टर में अगर इस तरीके की कंपनी है जैसे के I T हो या आई एक्स हो, दोनों एक सनराइज सेक्टर में, तो आप वैल्यूएशन पे कम ध्यान दीजिए। आप वैल्यूएशन को थोड़ा बहुत इग्नोर कर सकते हैं अगर as long as the quality of the business जो है वो आपकी जो है इंटैक्ट है और बहुत ही ज़्यादा अच्छी टेलविंड्स हैं और बहुत ज़्यादा अच्छा सनराइज सेक्टर है। नेक्स्ट, अभी मैं अपने जो है पिछले साल की स्टेटमेंट देख रहा था प्रॉफिट एंड लॉस की, ये ट्रेड्स की, तो जो मोस्ट इंपॉर्टेंट मेरी एक लर्निंग मुझे नज़र आई कि जितने भी लॉस वाली <laughs> जो फिगर्स थी वो सब ऐसी थी जहाँ पे मैंने अपना इन्वेस्टमेंट प्रोसेस ब्रेक करा था। हालांकि वो एक तरीके से एक नोन उसे बोल सकते हैं कि मैं आ, मुझे पता था कि मैं यहाँ पे अपना इन्वेस्टमेंट प्रोसेस जो है नहीं फॉलो कर रहा हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी मैंने वो ट्रेड्स लिए, क्योंकि आप थोड़ा बहुत फोमो कह सकते हैं या फिर ये कह सकते हैं कि भाई जिसे मैं फॉलो करता हूँ वो उसको जो है रिकमेंड कर रहे थे या इस तरीके से। हालांकि इस केस में मैं हमेशा माइंडफुल रहता हूँ कि इस तरीके की चीज़ें मैं less than five percent of the money से करूँ, ninety five percent of the money ऐसी जगह पे हो हमेशा जहाँ पे मेरा बहुत ज़्यादा हाई कन्विक्शन है। बट कुल मिला के रियलाइजेशन ये था कि अगर आप आ, एक तो पहली बात तो इस तरीके के अगर आप कुछ भी छोटे मोटे ट्रेड्स ले रहे हैं फॉर एनी रीज़न, आप अपनी फीलिंग के हिसाब से, तो उन्हें बहुत ज़्यादा लिमिटेड अमाउंट में करिए। और दूसरी चीज़ ये थी, आ, मतलब मेरे एक्सपीरियंस से तो आप उन्हें अवॉइड ही करिए। एक और इंपॉर्टेंट लर्निंग थी जिससे मैंने अपना प्रोसेस थोड़ा सा इवॉल्व करा। अगर आपको याद होगा मेरे पोर्टफोलियो एलोकेशन स्ट्रैटेजी में मैंने बताया था कि मैं कंसिस्टेंट कंपाउंडर्स में भी इन्वेस्ट करता हूँ, मैं डिविडेंड स्टॉक्स में भी इन्वेस्ट करता हूँ ताकि मैं डिविडेंड्स ले सकूँ। आ, वो एक्चुअली अगर मैं हाइंडसाइट में बोलूँ तो वो वर्क नहीं करता <laughs> क्योंकि मार्केट में अगर मैं हूँ तो मेरा मोस्ट इंपॉर्टेंट गोल है आ, पैसे कमाना, ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाना, और डिविडेंड स्टॉक्स में वैसा पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि डिविडेंड स्टॉक्स में ग्रोथ स्लो होती है तो मार्केट कभी भी उनको उनका जो एक तरीके से कह सकते हैं जो स्टॉक है वो बिल्कुल परफॉर्म नहीं करता है, सिर्फ डिविडेंड्स के लिए ही आप उस स्टॉक में रहते हैं। और हाइंडसाइट में मैंने एक दो डिविडेंड कंपनीज़ में जिनमें इन्वेस्ट किया था वो वो दोनों ही बहुत ही ज़्यादा अंडर परफॉर्मर रहीं। हालांकि ये एक थोड़ी नोन चीज़ थी, लेकिन उस टाइम पे जो है मेरा थॉट प्रोसेस ये था कि भाई क्योंकि मैं जॉब नहीं कर रहा हूँ तो मुझे डिविडेंड इनकम चाहिए, लेकिन क्या फ़र्क पड़ता है कि तुम्हें डिविडेंड से ही इनकम क्यों चाहिए? <laughs> अगर तुम्हें इनकम ही चाहिए तो अपना थोड़ा बहुत शेयर जो है बेच दो। बट कुल मिला के मेरी रियलाइजेशन ये थी कि आ, अभी जो है मैं कंसिस्टेंट कंपाउंडर्स हो या फिर डिविडेंड स्टॉक हो, उनमें डिविडेंड में तो मैंने बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया है। कंसिस्टेंट कंपाउंडर्स में भी मैं बहुत छोटा ही अमाउंट इन्वेस्ट करता हूँ जहाँ पे मुझे मार्जिन ऑफ सेफ्टी काफ़ी अच्छा नज़र आता है। मोस्टली अभी अगर मैं बात करूँ तो मेरा पैसा जाता है हाई ग्रोथ स्टॉक्स में। ज़्यादातर स्टॉक्स मेरे पोर्टफोलियो में जो हैं वो 25 से 30 परसेंट विजिबिलिटी है उनमें ग्रोथ की। अब वही बात है कि जब आपको कॉन्फिडेंस कम होता है अपने ऊपर, जब आप थोड़े नए होते हैं, तो आपको लिए डाइवर्सिफिकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि डाइवर्सिफिकेशन जो है आपके डाउन साइड को प्रोटेक्ट करता है। लेकिन जब आप धीरे धीरे कॉन्फिडेंट होते जाते हैं तो आपके लिए कंसंट्रेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको विश्वास है कि आपने अच्छी रिसर्च करी है और जो आपने पिक किया है वो एक्चुअली में परफॉर्म करेगा तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपमूव को कैप्चर करना है। और फाइनली एक और लास्ट जो मैंने मिस्टेक देखी जो कि मैंने ऑब्ज़र्व करी कुछ स्टॉक्स में, कुछ स्टॉक्स ऐसे थे जो कि मैंने बहुत जल्दी बेच दिए, ये सोच के कि यार इनकी तो वैल्यूएशन बहुत ही ज़्यादा हाई हो गई। डिक्सन ऑलमोस्ट मैंने ख़रीदा था जुलाई अगस्त, यानी शुरुआत में ही, जुलाई 2020 की बात कर रहा हूँ। तो उस टाइम पे उसका जो भी प्राइस था तब, और मैंने जो है 2021 में जो है आई थिंक मिड में जो है उसे बेच दिया, क्योंकि मेरे वैल्यूएशंस जो है ये बता रहे थे कि वो बहुत ही ज़्यादा ओवर वैल्यूड है और हालांकि वो एक हाई ग्रोथ स्टॉक है, फिफ्टी सिक्सटी परसेंट से ग्रो करता है, लेकिन उसके बावजूद भी वो शायद वन फिफ्टी वन सिक्सटी के पीई पे ट्रेड कर रहा था। तो आ, मुझे लगा कि ये बहुत ज़्यादा क्रेज़ी वैल्यूएशंस हैं और मैंने वो उसको एग्जिट मार दिया। बट इन द हाइंडसाइट अब मुझे लगता है कि इस तरीके के स्टॉक्स जो बहुत ज़्यादा हाई ग्रोथ होते हैं वो उनमें आप सिर्फ वैल्यूएशन के बेसिस पे डिसीजन नहीं ले सकते। आपको सेलिंग डिसीजन के लिए आपको जब तक अगर आपकी ग्रोथ सस्टेन हो रही है, वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा क्रेज़ी भी हैं, तो आप उसमें बने रह सकते हैं। तो ये तो बात थी कुछ की लर्निंग्स की। अब बात कर लेता हूँ वो चीज़ें जो कि एक्चुअली में वर्क करी और जो कि मैं कंटिन्यू करूँगा। जो पहली और फोरमोस्ट चीज़ थी वो थी कॉपिंग अदर्स। हाँ, मतलब चीटिंग करना बुरी बात है, लेकिन मुझे लगा, मुझे मतलब पर्सनली बताऊँ तो मुझे लगता है बहुत ही अच्छा है स्टॉक मार्केट में चीटिंग करके आप बहुत ज़्यादा बेटर रिटर्न्स कमा सकते हैं। uh, मेरे पोर्टफोलियो में अगर आप देखें तो ज़्यादातर स्टॉक्स अगर जो हैं वो चीटिंग वाले ही हैं। कुछ आशीष कचोलिया सर से, कुछ uh, जो है अपने जान पहचान वाले लोगों से, जैसे कि कुछ साहिल के जो है पोर्टफोलियो से, कुछ तारिक के पोर्टफोलियो से, कुछ किसी और के पोर्टफोलियो से। तो जो भी जना कोई भी कुछ बात कर रहा होता है तो उसको मैं जाके एनालाइज करता हूँ। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको माइंडलेसली क्लोनिंग नहीं करनी है, आपको उस स्टॉक को एनालाइज करना है डिटेल में। और अगर आपको काफ़ी स्टॉक्स ऐसे हैं जो मैंने उनके देखे, जैसे मैं आपको बताता हूँ सस्ता सुंदर, आ, उस टाइम पे साहिल जो है कंटिन्यूसली सस्ता सुंदर सस्ता सुंदर के बारे में बोल रहा था। आ, अगर आप नहीं जानते तो साहिल एक्चुअली ट्विटर पर है, काफ़ी इंटरेस्टिंग उसका जो है बैकग्राउंड है, आप चाहें तो उसे चेकआउट कर सकते हैं। तो वो बोल रहा था सस्ता सुंदर, और उस टाइम पे कोई इन्वेस्टेड नहीं था। मैंने देखा लॉस मेकिंग कंपनी थी, हाई ग्रोथ थी, बट मेरा जो थॉट प्रोसेस था वो ये था कि यार अब बहुत ही ज़्यादा competitive intensive kind of market है, बड़े प्लेयर्स जैसे कि रिलायंस हुआ, जैसे कि नेटमेड्स हुआ, और जितने भी ये बाकी प्लेयर्स हैं, टेन एम जी हुआ, टाटास हुए, तो ये सब जो है they have the right to win. एक सस्ता सुंदर जैसा player doesn't have a right to win, और ये एक रीजनल प्लेयर है जो कि वेस्ट बंगाल में ऑपरेट कर रहा है। और uh, मैं उस तरीके से नहीं सोच पाया कि ये एक्चुअली में एक एक्विजिशन कैंडिडेट हो सकता है या, और आप आगे जाके देखिए वो स्टॉक बहुत अच्छा करा, लेकिन उसमें मुझे इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि उसमें मैंने अपना ड्यू डिलीजेंस करा, उस हिसाब से मेरे को जो लगा मैंने किया और वो बढ़ गया, वो मतलब थ्योरी सही नहीं थी।
Which is okay but the moot point is कि कॉपिंग जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे आइडियाज़ लेके आता है। एक और इंपॉर्टेंट था कि काफ़ी जगह पे मैंने काफ़ी अच्छी एग्जिट ली, टाइमली एग्जिट ली। जैसे कि थायरो केयर एक पुराना मेरी होल्डिंग थी और उस टाइम पे कोविड काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से था, तो मुझे लगा पीक अर्निंग्स हैं, आगे जाके अर्निंग्स डिक्लाइन ही होनी है। वो एक्चुअली उतना बड़ा ट्रिगर नहीं था, लेकिन मेन ट्रिगर ये था कि वो उनका जो है वो सेल आउट कर गए, जो प्रमोटर था वो थीसिस चेंज हो गई, कंपनी ने अपने आप को बेच दिया और जो नया प्रमोटर था उन्होंने अपनी शेयर होल्डिंग प्लेज कर दी और वो एक तरीके से एक पीई प्लेयर था, यानी प्राइवेट इक्विटी प्लेयर था। तो प्राइवेट इक्विटी प्लेयर जो है वो अलग तरीके से ऑपरेट करते हैं और मैंने जो है कुछ कुछ टेस्ट भी कराए थे थायरो केयर से, कुछ कुछ फीडबैक लिया तो मुझे उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। तो बेसिकली मुझे लगा कि उनकी सर्विस एक्चुअली में डाउनग्रेड हो रही है, उनका आईटी जो है वो अच्छा होने के बजाय ख़राब हो रहा है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ख़राब एक्सपीरियंस था। तो मैंने उस स्टॉक को सेल आउट कर दिया और वो एक्चुअली एक ठीक डिसीजन था। उसके बाद स्टॉक तब से गिरा ही है, बढ़ा नहीं है। आ, हो सकता है आगे जाके बढ़ जाए, बट फिर भी मुझे लगता है वो एक रीज़नेबल डिसीजन था। आ, उसके अलावा एक और टाइमली एग्जिट जैसे कि इंडिया मार्ट। इंडिया मार्ट में मुझे याद है मैंने तब सेल आउट किया था जब कंपनी ने जो है अपनी पीक वैल्यूएशंस पे अपना एक राइट्स इशू निकाला था शायद, या फिर बेसिकली इक्विटी डाइल्यूट कर रहे थे, पैसे रेस कर रहे थे, जबकि एक कैश जनरेटिंग मशीन है, बहुत ही अच्छा प्रॉफिट कमाती है, फ्यूचर के इतने ज़्यादा प्लान्स भी नहीं थे, ये भी नहीं पता है कि पैसे खर्च कहाँ करने हैं, बस पैसे रेस कर लो। तो उससे मुझे लगा कि यार ये, और वैल्यूएशन वाइज भी मुझे एक्सपेंसिव लग रहा था, तो उस टाइम पे मैंने उसे सेल आउट कर दिया और तब से स्टॉक काफ़ी गिर चुका है। तो वो एक अच्छा एग्जिट मैं कहूँगा, India Mart was a good exit for me. उसके अलावा आ, कुछ और चीज़ें थी जो अच्छे काम करी, जैसे अगर आपकी थीसिस कंटिन्यू कर रही है, जैसे कुछ ऐसे स्टॉक्स होते हैं जो एवरग्रीन टाइप के होते हैं, जैसे ए पी एल अपोलो है मेरे पोर्टफोलियो में या पॉलीकैब है, तो वैल्यूएशन हाई है, सब कुछ है, लेकिन थीसिस अगर आप देखें तो अभी भी मैनेजमेंट रीजनेबली परफॉर्म कर रही है, गाइड भी अच्छा कर रही है और टेलविंड्स भी चल रही हैं इस पूरे रियल एस्टेट सेक्टर में, और ये एंसिलरी कंपनीज है रियल एस्टेट की। तो आ, मैंने जो है उन्हें कुछ भी नहीं छेड़ा, जब से जो है वो अच्छे से ग्रो कर रहे हैं और तब से मैं उसे रख के बैठा हूँ पिछले कई सालों से। तो ये जो है कुछ डिसीजंस थे जो कि मेरे ठीक ठाक तरीके से परफॉर्म करे। तो ये थी मेरी कुछ की लर्निंग्स और कुछ ऐसी चीज़ें जो कि मैंने सही करी मुझे लगता है पिछले दो सालों में। आप अपनी लर्निंग्स भी मेरे साथ शेयर करिएगा ट्विटर पर भी और यहाँ के कमेंट्स पर भी यूट्यूब के। और इसी तरीके की वीडियोस देखते रहना चाहते हो तो जो है मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर आप मेरे चैनल को रेगुलरली चेकआउट करते हैं तो एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को, ताकि मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिले इस तरीके का कंटेंट मैं बनाता रहूँ। आई होप आपका जो है साथ बना रहेगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.